आज फिर से एक नई सूचना लेकर आपके समक्ष उपस्थित हैं, जो कि केंद्रीय विद्यालय के द्वारा एक नई शुरुआत की गई है बाल वाटिका अध्यापकों की। इसके लिए कॉन्ट्रैक्चुअल रिक्रूटमेंट होनी है, उसका इंटरव्यू होना है। यह डेट सुनिश्चित किया गया है 14 अक्टूबर, टाइमिंग है 11:30 बजे। अब आपको बताऊं मैं कि सेशन 2022-23 के लिए है ना, बाल वाटिका अध्यापकों की संविदात्मक नियुक्ति हेतु विज्ञापन एडवर्टीजमेंट है। केंद्रीय विद्यालय क्रमांक 1 अम्बाला छावनी से है। प्री प्राइमरी की बाल वाटिका 1 जो कि नर्सरी और बाल वाटिका 2 जो कि LKG और बाल वाटिका 3 जो कि UKG की कक्षाएं शुरू की जा रही हैं। KVS नियमानुसार उक्त कक्षाओं में शिक्षण हेतु कुल 6 बाल वाटिका अध्यापकों की संविदात्मक नियुक्ति हेतु वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन विद्यालय परिसर में ही होगा, यानी 6 लोग उसमें अपॉइंट किए जाएंगे, जिसका इंटरव्यू 14 अक्टूबर को होना है। अब इसके लिए जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, शर्तें क्या हैं, उस सबको आप एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर विजिट करें और निश्चित रूप से उसको देख लें। चलिए दूसरी बात मैं एक बार बता भी दूं आपको कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। सीनियर सेकेंडरी क्लास 12 तक पढ़ा हो, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से एटलीस्ट 50% मार्क्स हो, डिप्लोमा इन टीचर एजुकेशन हो, नर्सरी टीचर एजुकेशन, या नहीं तो DCED किया हो, अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन, और या नहीं तो 2 इयर्स से कम का B.Ed नहीं हो, नर्सरी वाला फॉर्म। इस तरह से इसके जो क्वालिफिकेशन उसके पास होना चाहिए। तो कुल मिला के इतनी जानकारी थी। अगला विद्यालय है केंद्रीय विद्यालय क्रमांक 1 वायुसेना स्थल भुज से है, जहां पर भी पूर्व प्राथमिक प्रशिक्षित बाल वाटिका शिक्षक की नियुक्ति होनी है। उसके लिए इंटरव्यू शेड्यूल किया गया है। वह सेशन 2022-23 के लिए 14 अक्टूबर 2022 को है। इसके लिए आपको 14 अक्टूबर को यानी 9 बजे आपको सभी डॉक्यूमेंट्स, उसकी फ़ोटोकॉपी और फोटो यानी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेकर के आपको उपस्थित होना है। इसके लिए कोई TODA की व्यवस्था नहीं है। दूसरी बात कि आप इसके सारे इन्फॉर्मेशन, इसके रजिस्ट्रेशन जो है वह 28 सितंबर से शुरू हो रही है और 10 सितंबर तक, 10 अक्टूबर तक होनी है, इसलिए इसका ध्यान रखिएगा। बाल वाटिका 1, 2, 3 में तीनों इसके लिए आयु सीमा एवं प्रवेश संबंधी जानकारी के लिए आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जरूर एक बार देख लें। अगली विद्यालय क्रमांक 1 से ही है, जो कि जिपमेर पुदुचेरी से है। यहाँ पर भी बाल वाटिका शिक्षकों के लिए डायरेक्ट इंटरव्यू की व्यवस्था की गई है और यह 15 अक्टूबर को सैटरडे को होना है। याद रखिए, इसके लिए भी टाइमिंग 8:30 बजे का टाइम दिया गया है। सभी अपने original photocopy, original documents, photocopy और साथ में अपने एक पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ लेकर के आना है। इसमें स्पष्ट रूप से बता दिया गया है कि इसके इंटरव्यू जो है ना, maximum age limit shall be 65 years for this post. इस तरह से याद रखिए, इतनी सारी जानकारी इसमें भी थी। अगली जानकारी केंद्रीय विद्यालय क्रमांक 1 GCF Jabalpur से है। यहाँ पर भी बाल वाटिका शिक्षकों के लिए जो है ना अंशकालिक संविदा आधार पर भर्ती होनी है, इसके लिए इंटरव्यू की व्यवस्था की गई है। अब इसमें इसके लिए क्वालिफिकेशन मैंने बता ही दिया था। और इसके लिए मेन सैलरी की बात बताऊं कि सैलरी जो है वह 21,250 जो प्राइमरी टीचर का होता है वह दिया जाएगा। और देखभाल जो है वह केयर गिवर की पात्रता जो है वह इस तरह से कुल मिला के देखा जाए तो 10वीं होना चाहिए और 18th दूसरी पोस्ट जो है इसमें केयर टेकर की है, केयर गिवर की है।
देखभाल करता, जिसके लिए 10th पास होना चाहिए, कम से कम 18 साल का आयु हो, induction training in pre school education and any person possession skill training, यानी इसके पास यह डिग्री होनी चाहिए, अदरवाइज वे एलिजिबल नहीं होंगे, राइट। तो याद रखिएगा ये सब जो है वेतन जो है, इसकी वेतन जो है संख्या 3 है इसके, और इसकी वेतन जो है वो मध्य प्रदेश शासन द्वारा जो सेमी स्किल्ड कर्मचारियों को दी जाती है वही देय होगा। इसका इंटरव्यू 7 अक्टूबर को है, शाम 7 अक्टूबर को सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक। लेकिन दोनों पदों के लिए आवेदन जमा करने की जो तिथि है वह 6 अक्टूबर को है। अगली वैकेंसी हनुमानगढ़ से है, केंद्रीय विद्यालय हनुमानगढ़ से है। इसमें एडवर्टीजमेंट निकाली गई फिर से वही कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर्स की एकेडमिक सेशन 2022-23 के लिए। Date of interview 15 October, यानी 15 को इंटरव्यू शेड्यूल है, जिसमें बाल वाटिका टीचर्स की रिक्रूटमेंट होनी है। उसके लिए क्वालिफिकेशन मैं बार बार बता ही दिया कि 12th चाहिए, D.Ed चाहिए, यानी जो नर्सरी टीचर ट्रेनिंग किया हो। इसके लिए फॉर्म उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, आप उसको देख लें। रिन्यूमरेशन की अगर बात करें तो KVS norms के अकॉर्डिंग ही है, जो प्राइमरी टीचर को मिलता है 21,250। इंटरव्यू में कोई TA/DA नहीं दिया जाता है। और इसके लिए रिपोर्टिंग टाइम है 8 बजे 15 तारीख को, यानी 15 अक्टूबर को। ये जरा फॉर्म का फॉर्मेट, फॉर्म की प्रिंट ले लेंगे, उसके बाद भर के उसको समय से उपस्थित होंगे। आपके पास तमाम डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जो इसको रिक्वायर्ड है। अगली वैकेंसी केंद्रीय विद्यालय नारायणपुर से है। यह जो वैकेंसी है, यह वैकेंसी जो है वह कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर्स की है। बाल वाटिका जो प्रारंभ हो रही है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत, उसके लिए इंटरव्यू सुनिश्चित किया गया है जो 6 अक्टूबर को है। उसके लिए 9 बजे सुबह आपको उपस्थित होना है और सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर के आप उसमें अपीयर हों। आपको जो इसमें तनख्वाह जो दी जाएगी 26,250 दी जाएगी यहाँ पे। और इसके लिए बाल वाटिका शिक्षा की व्यवस्था की है, तो इसमें क्वालिफिकेशन क्या है, 12th चाहिए और नर्सरी टीचर ट्रेनिंग किया हो। सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल, साथ में उसकी फ़ोटोकॉपी और एक पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ लेकर के 8:30 बजे निश्चित टाइम पे उपस्थित होना है। और सैलरी जो है KVS norms के अकॉर्डिंग ही होगा, तो no TA and DA will be given to him और हर। अगली वैकेंसी केंद्रीय विद्यालय CRPF Dhurwa Ranchi से है। इसके लिए भी वैकेंसी के लिए जो बात बता रहा था मैं कि बाल वाटिका 1, बाल वाटिका 2 और बाल वाटिका 3, जो पहली बार ऐसा इम्प्लीमेंट किया जा रहा है केंद्रीय विद्यालय में, जिसकी रिक्रूटमेंट होनी है टीचर्स में, वो भी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर। इसका इंटरव्यू शेड्यूल है 7 अक्टूबर 2022 को 9 o'clock सुबह 9 बजे सुबह में इसके है। उसके लिए एक एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, वैकेंसी कितनी है, तो 6 है। लगभग सभी विद्यालयों में 6 वैकेंसी हैं और यह पहली बार इसको इंप्लीमेंट किया गया है। इसके लिए तनख्वाह जो है वो 21,250 दिया जाएगा, जो KVS norms के अकॉर्डिंग है। तो उम्मीद करता हूँ सारी बातें सबको समझ में आ गई होगी। Thank you. जो लोग भी एलिजिबल हैं अप्लाई करें। Thank you, good luck.